Earth Education Centre में आपका स्वागत है। आज हम लोग Bihar civil court clerk reader एवं स्टेनो को होने वाली प्रारंभिक परीक्षा का हम लोग जीके सेक्शन करने वाले हैं। यदि इस चैनल पर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इस पर क्रमबद्ध तरीके से जीके, इंग्लिश और कंप्यूटर का क्लास क्रमबद्ध तरीके से चलाया जा रहा है। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। देवाशीष पांडा को हाल ही में किसके प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा I R D A I. I R D A का नाम जो है चेंज कर दिया गया है। भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण एक नियामक निकाय है। इसकी स्थापना की बात करें तो 1999 में हुआ था। मुख्यालय जो है हैदराबाद है। अध्यक्ष जो है इसके देवाशीष पांडे हैं। आइए और कुछ इसके जु-, जुड़े हुए फैक्ट के बारे में हम लोग जानते हैं। सेबी की अगर बात करें तो secretary exchange board of India इसका फुल फॉर्म होता है, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। आईसीआर पहले अगर इसकी बात करें तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद है। और I L and F S इसका अर्थ होता है infrastructure leasing and financial services. तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान रखेंगे। इस क्वेश्चन से इतने सारे फैक्ट निकलकर सामने आते हैं, तो सारे फैक्ट को आप लोग ध्यान से ध्यान रखेंगे। तो चलिए आगे के प्रश्नों को हम लोग करते हैं। आगे का जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी बराक ओबामा की आत्मकथा है? निम्नलिखित में से कौन सी जो है बराक ओबामा की आत्मकथा है? तो यहाँ आपको बताना है कि कौन सी है जो बराक ओबामा की आत्मकथा है। इस प्रश्न का सही उत्तर जो होगा dream from my father, a story of race of inheritance, ये जो है आत्मकथा है बराक ओबामा की है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर जो होगा ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। कांटेदार वनों और झाड़ियों की जलवायु परिस्थितियां निम्नलिखित में से किस पौधे की प्रजाति के लिए सबसे आदर्श है? कांटेदार वन और झाड़ी की जलवायु परिस्थितियां निम्नलिखित में से किस पौधे की प्रजाति के लिए सबसे आदर्श है?
इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा यूपोफोर्बिया। यूपोफोर्बिया। आइए इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देखते हैं। अगर यूपोफोर्बिया की बात की जाए तो यह एक बारहमासी जो बारहमासी जो बारह महीने जड़ी बूटी है। साइबेरिया, मंगोलिया, चीन, कोरिया और जापान के शुष्क घास मैदानों में 30 सेंटीमीटर तक ये इसका विकास होता है। शीशम आपको पता होगा, शीशम, रोजवुड उष्णकटिबंधीय एक पेड़ है। ब्राजील, होंडुरास, जमैका, अफ्रीका और भारत का मूल निवासी है। सागौन जिसे टीक कहा जाता, उष्णकटिबंधीय पेड़ है जो कि दक्षिण और दक्षिण पूर्व Asia, Bharat, Indonesia, Malaysia, Thailand और बर्मा का मूल निवासी है। हपूसा की अगर बात करें तो जूनिपर शंकुधारी पेड़ है जो यूरोप, एशिया, अफ्रीका और उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखेंगे, इतने सारे फैक्ट इस प्रश्न से बनते हैं। साइज थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। अगला प्रश्न जो है, निम्नलिखित में से किस टीम ने वर्ष 2021 तक आईपीएल के किसी एक पारी में सर्वाधिक रन बनाए हैं? टीम की बात की जा रही है तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option D, Royal Challengers Bangalore. अगर बंगलुरु की बात करें तो आईपीएल में सर्वाधिक पारी रन बनाने वाली team I Royal Challenger Bangalore है। ठीक है, चेन्नई सर्वाधिक रन कौन है? रॉयल चैलेंजर बंगलुरु है, आरसीबी है। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, वर्ष 2008 बीजिंग ओलंपिक्स में किस भारतीय मुक्केबाज ने मुक्केबाजी बॉक्सिंग में मिडिल वेट वर्ग डिवीजन में कांस्य पदक जीता था? यहाँ पर देखिए स्टैटिक्स जीके की तरह पूछ, पूछा जाता है, तो है ऑप्शन ए विजेंदर सिंह। तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। अब विजेंदर सिंह की बात कर लेते हैं। वर्ष 2008 में बीजिंग ओलंपिक में इन्होंने कांस्य पदक जीता था, जो ओलंपिक पदक जीतने वाले पहले भारतीय मुक्केबाज बने थे। याद रखिएगा, ये पहले भारतीय मुक्केबाज बने थे विजेंद्र सिंह, इसलिए इनका नाम, ये प्रश्न जो है इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क का विस्तार के लिए लगभग कितनी राशि आवंटन की गई है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर जो होगा लगभग बीस हजार करोड़, बीस हजार करोड़। तो ऑप्शन डी इसका क्या होगा, सही उत्तर हो जाएगा। लगभग अगर बात करें वर्ष 2020-23 के अनुसार अगर बात करें तो राजमार्ग नेटवर्क के 25,000 किलोमीटर तक का विस्तार किया जाएगा। 25,000 किलोमीटर का किलोमीटर का विस्तार किया जाएगा और लगभग इसकी लागत जो है 20,000 करोड़ आएगी। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो ये दोनों फैक्ट आप लोग इस प्रश्न से याद रखेंगे। नेक्स्ट जो प्रश्न है, ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम आर ई जी पी रूरल, ठीक है, ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर जो होगा वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। आइए इससे जुड़े हुए फैक्ट को हम लोग जानते हैं। अगर बात करें खादी और ग्रामोद्योग आयोग की, तो देश के ग्रामीण क्षेत्रों में केवीआई क्षेत्र के तहत दो मिलियन नौकरियों का सृजन के लिए एक अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम की शुरुआत किया गया था। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखेंगे। यामिनी कृष्णमूर्ति किस शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए प्रसिद्ध है? तो सभी को पता है यामिनी कृष्णमूर्ति जो कि बहुत ही प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य किस शैली के लिए प्रसिद्ध है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा भारतनाट्यम और कुचिपुड़ी। अब बताना है आपको भारतनाट्यम जो है किस राज्य का लोक नृत्य है, सॉरी शास्त्रीय नृत्य है, और कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी जो है आंध्र प्रदेश का है। आइए इससे जुड़े हुए सारे फैक्ट हम लोग देख लेते हैं। यामिनी कृष्णमूर्ति की अगर बात करें तो भारतनाट्यम और कुचिपुड़ी नृत्य की एक भारतीय नर्तकी है। उन्हें पद्मश्री उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, पद्म विभूषण 2001 और पद्म विभूषण 2016 में इनको सम्मानित किया गया था। भारतनाट्यम जो है तमिलनाडु का है और कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का। अगला जो प्रश्न है, चोलों के शासनकाल में किसी विद्यालय के रखरखाव के लिए दी गई भूमि को किस रूप में जाना जाता था? चोलों के शासनकाल में किसी विद्यालय के रखरखाव के लिए दी गई भूमि को डैश के रूप में जाना जाता है।
इस प्रश्न का सही उत्तर होगा साला भोग। साला भोग के रूप में जाना जाता है। आइए इससे रिलेटेड हम लोग इसका फैक्ट जान लेते हैं। साला भोग शब्द जो है एक शाही चोलों का अधीन राजस्व प्रशासन से संबंधित शब्द है। ब्राह्मदेय की अगर बात करें तो होता है अग्रहार गांव ब्राह्मणों के लिए दिए गए गांव थे और पूरी तरह से उनके द्वारा बसे हुए थे। बेलन वगाई गैर ब्राह्मण किसान मालिकों की भूमि थी। देवदान मंदिरों की भेंट की गई भूमि है। तो इतने सारे फैक्ट इस प्रश्न से बनते हैं। अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन तबला वादक नहीं थे? देखिए कंप्यूटर की भी क्लास आएगी, कंप्यूटर के क्लास में भी आप हाई स्कोरिंग कर सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तबला वादक नहीं थे पूछा गया है या नहीं है, कौन सा तबला वादक नहीं है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर जो होगा वो होगा जाकिर हुसैन भी है, किशन महाराज भी है, अल्लाह रखा भी है, लेकिन शेख चिल्ला मौला नहीं है। शेख चिल्ला मौला जो है तबला वादक नहीं है। तो ऑप्शन डी इस प्रश्न का क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। अब बात करें प्रसिद्ध नादवासरम वादकों में शेख चिल्ला मौला। चिल्ला मौला जो थे नादस्वरम वादक थे, नादस्वरम वादक थे चिल्ला मौला। नीरू स्वामी पिल्लई, राजा रत्नम पिल्लई आदि शामिल है। अब भारत के तबला वादक की अगर बात करें अल्लाह रखा, खान किशन महाराज, निखिल घोष, जाकिर हुसैन कुछ प्रसिद्ध नाम जो है ये तबला वादक थे। अब आगे जो प्रश्न है, एक किले के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। कथन वन, इसे मूल रूप से मनकल के नाम से जाना जाता था। इसे वर्ष 1143 में एक पहाड़ी की चोटी पर बनाया गया था। उपयुक्त कथनों में से किले के बारे में कौन सा बात की जा रही है? तो देखिए इस प्रश्न का सही जो उत्तर होगा वह होगा गोलकुंडा का किला। ये क्या होगा? गोलकुंडा के किला। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा। अब गोलकुंडा के किला के बारे में हम लोग बात करेंगे तो गोलकुंडा का किला जो है ये हैदराबाद, जो कि कुतुब शाही वंश के द्वारा निर्मित किया गया था। चित्रदुर्ग किला की बात करें तो कर्नाटक चालुक्य और होयसलों द्वारा निर्मित किया गया। बाद में विजयनगर साम्राज्य के चित्रदुर्ग के नायक दौलताबाद किला महाराष्ट्र यादव वंश द्वारा निर्मित किया गया। अगुआड़ा का किला की बात करें तो गोवा में पुर्तगालियों द्वारा निर्मित किया गया था। तो इतने सारे फैक्ट इस प्रश्न से हमें मिलते हैं।
अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी को महिलाओं को नमक सत्याग्रह आंदोलन में भाग लेने की अनुमति देने के लिए सहमत किया था? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए कमला देवी चट्टोपाध्याय। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा। इससे जुड़े हुए फैक्ट हम लोग देखते हैं। कमला देवी चट्टोपाध्याय जो कि नमक सत्याग्रह में भारत में ब्रिटिश सरकार द्वारा लगाए गए नमक के कर के खिलाफ महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया एक सामूहिक सविनय अवज्ञा आंदोलन था, जो वर्ष 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम द्वारा शुरू किया गया था और 1931 में गांधी इरविन समझौता द्वारा इस नमक सत्याग्रह को समाप्त किया गया था। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। आगे का जो प्रश्न है, प्राचीन भारत में महाजनपदों के शासक फसलों की उपज के डैश दर पर कर वसूलते थे। प्राचीन भारत में महाजनपद जो थे शासक फसल की उपज का कितने दर पर कर वसूल करते थे? इस प्रश्न का सही उत्तर जो होगा एक बटा छः भाग, एक बटा छः भाग। प्राचीन भारत में महाजनपद जो थे शासकों ने अपने क्षेत्र के किसानों का किसानों के से कर वसूलते थे। किसानों की उपज का जो होता है एक बटा छठा भाग जो होता है उस उतना कर वसूलते थे। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो ये आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगला जो प्रश्न है, भारतनाट्यम किस भारतीय राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? देखिए अभी जस्ट इस प्रश्न मिल गया है, तो ये अभी जस्ट हम इसकी चर्चा किए हैं, ये तमिलनाडु की है। भारतनाट्यम जो है तमिलनाडु का एक शास्त्रीय नृत्य है। भारतनाट्यम तमिलनाडु, कथक जो है उत्तर प्रदेश का है और कुचिपुड़ी जो है आंध्र प्रदेश का है। ओडिशा जो है उड़ीसी का है और कथकली जो है केरल का, सतरिया जो है असम का, मणिपुरी है जो है मणिपुर का और मोहिनीअट्टम जो है केरल का है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखिएगा, यहाँ से अक्सर प्रश्न मिल जाते हैं। और देखिए Bihar civil court reader steno, इसमें इसी तरह के जीके आप लोगों को देखने को मिलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा प्राणी जगत के संधिपात प्राणी अर्थात ऑर्थोपोडा समूह से संबंधित नहीं है? याद रखिएगा जंतु जगत में सबसे बड़ा प्राणी जगत होता है ऑर्थोपोडा का ही होता। और यहाँ पूछा गया है कि कौन जो है प्राणी जगत है संधिपात प्राणी जो ऑर्थोपोडा समूह से संबंधित नहीं है। तो देखिए ऑर्थोपोडा प्राणी से संबंधित नहीं है, तो यहाँ पर देखिए तितली बटरफ्लाई ऑर्थोपोडा है, कॉकरोच भी है, मकड़ी भी है, लेकिन अष्टबाहु यानी ऑक्टोपस जो होता है ये ऑर्थोपोडा प्राणी जगत से संबंधित नहीं है। तो इस तरह से इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगर बात करें अब ऑक्टोपस का, जिसे अष्टबाहु कहा जाता है, एक नरम शरीर वाला आठ अंगों वाला मोलस्क है जो ऑक्टोपोडा क्रम का है। इनके पास तीन दिल, नौ दिमाग और नीला खून होता है। इनके पास अपने आरएनए के महत्वपूर्ण मात्रा को संपादित करने की अद्वितीय क्षमता होती है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखेंगे। आगे जो प्रश्न है, वेद समाज के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसकी स्थापना अठारह में मद्रास, जो कि अब चेन्नई के रूप में जाना जाता है। इसने जाति भेद को खत्म करने और विधवा पुनर्विवाह और महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए काम किया था। वेद समाज के बारे में बताना है कि कौन सा जो कथन है सही है। वेद समाज की स्थापना मद्रास, जो कि अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था। दूसरा है, इसने जाति भेदभाव को खत्म करने और विधवा पुनर्विवाह, महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए काम किया था। तो इसमें से बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो देखिए इसमें एक भी सही है और दो भी सही है, तो इस प्रकार से हो जाएगा कथन एक और दो दोनों सही है। तो ऑप्शन सी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। इसकी स्थापना मद्रास में उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में किया गया था, ये भी बिल्कुल सही है। और यह जो था विधवा पुनर्विवाह और महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए ये किया गया था। अगर बात करें कि वेद समाज की स्थापना किनके द्वारा किया गया था, तो केशव चंद्र सेन और धीरधरुल नायडू ने की थी। धीरधरुलु नायडू की अठारह सौ इकहत्तर में वेद समाज का नाम बदलकर दक्षिण भारत का ब्रह्म समाज कर दिया। ब्रह्म समाज की स्थापना अठारह सौ अट्ठाईस में राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखिएगा। आगे का जो प्रश्न है, चार कूलम के आवेश को छह वोल्ट के विभवांतर वाले दो बिंदुओं तक ले जाने के लिए किन कार्य की मात्रा होती है? तो कार्य की मात्रा बताना है कि चार कूलम के अगर आवेश हो और छः वोल्ट के विभवांतर वाले दो बिंदु तक ले जाने के लिए किया गया कार्य की मात्रा कितनी होगी। तो यहाँ पर देखिए ये होता है, सूत्र की अगर बात करें तो क्या होता है, वोल्ट बराबर डब्ल्यू बाई क्यू होता है, ठीक है। और डब्ल्यू बराबर होता है, डब्ल्यू बराबर होता है V इंटू क्यू होता है। तो यहाँ पर देखिए V, V क्या दिया हुआ है, सिक्स दिया हुआ, सिक्स वोल्ट दिया हुआ, और Q क्या दिया हुआ है, चार दिया हुआ। तो इस प्रकार से इसका क्या होगा, ट्वेंटी फोर जूल हो जाएगा। W बराबर हो जाएगा सिक्स इंटू फोर बराबर ट्वेंटी फोर जूल हो जाएगा। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए विभवांतर जो है एक आवेशित कण द्वारा प्रति इकाई आवेश पे किए गए कार्य के रूप को परिभाषित किया जाता है। इसे इस सूत्र के द्वारा परिभाषित करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, W बराबर सिक्स इंटू फोर बराबर ट्वेंटी फोर जूल मिलेगा।
अगला जो प्रश्न है, मानव शरीर की लार निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम पाया जाता है जो स्टार्च के साधारण शर्करा को तोड़ देता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, इमाइलेज होता है। इमाइलेज होगा जो होगा मानव शरीर के लार जो होता है उसको एंजाइम में पाया जाता है। मानव शरीर के लार में जो एंजाइम पाया जाता है वो इमाइलेज है, जो कि स्टार्च को साधारण शर्करा में क्या करता है, तोड़ देता है, बदल देता है। तो इमाइलेज जो है स्टार्च के हाइड्रोलिसिस को शर्करा उत्प्रेरित करता है। ट्रिप्सिन की अगर बात करें तो छोटी आंत में एक एंजाइम है जो अमीनो एसिड की लंबी श्रृंखला को छोटे टुकड़े में काटकर प्रोटीन अणु को पाचन शुरू करता है। कौन करता है? छोटी आंत में पाया जाता है, यानी स्मॉल इंटेस्टाइन में पाया जाता है। क्या? ट्रिप्सिन पाया जाता है। जो अमीनो एसिड, अमीनो एसिड की संख्या 20 होती है, जो लंबी श्रृंखला के छोटे टुकड़ी में काटकर प्रोटीन अणु को क्या करता है, पाचन करता है। वो काम क्या है, ट्रिप्सिन का। अगर पेप्सिन की बात करें तो एक पेट का एंजाइम, पेप्सिन जो है एक पेट का एंजाइम है जो अंतःग्रहण भोजन में पाए जाने वाले प्रोटीन को पचाने का काम करता है। रेनिन एक एंजाइम है जो रक्तचाप को क्या करता है, रक्तचाप को नियंत्रित करेगा और शरीर में सोडियम और पोटेशियम को स्वस्थ स्तर बनाए रखने में मदद करता है। क्या? रेनिन का काम है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखिएगा। आगे का जो प्रश्न है, एक्स जिसकी आयु 10 वर्ष है, एक कारखाने में कार्यरत है, एक्स के निम्नलिखित में से किस अधिकार का उल्लंघन किया जा रहा है? तो देखिए ये इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, शोषण के विरुद्ध अधिकार। क्योंकि किसी भी किसी भी बच्चे को 14 वर्ष से कम आयु वाले बच्चे को अगर वह काम कराया जाता है तो उसके खिलाफ जो है अनुच्छेद 23 और 24 के भारत के संविधान के अनुच्छेद 23 और 24 में यह निहित है कि मानव के दुर्व्यवहार और बालात् श्रम यानी बालक को श्रम करने पर प्रतिषेध लगाया गया है। अनुच्छेद 24 की अगर बात करें तो अनुच्छेद 24 में कहा गया कि कारखानों में 14 वर्ष से कम आयु वाले बच्चों को काम करना वर्जित है, निषेध कहा गया है। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। I hope आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लग रहा हो तो प्लीज़ चैनल प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके, ताकि जब भी इस पर न्यू वीडियो अपलोड हो इसका लाभ सबसे पहले आपको मिले। निम्नलिखित में से किसे अशुद्धियों से मुक्त प्रतीकित सॉरी प्राकृतिक जल आसुत जल सबसे शुद्ध रूप माना जाता है। बताना है इसमें से कि कौन सा ऐसा है जो कि अशुद्धियों से मुक्त हो, बिल्कुल शुद्ध हो, प्राकृतिक जल हो, आसुत जल हो, सबसे शुद्ध रूप कौन माना जाएगा इसमें? कुएं का जल, झरने का जल, नदी का जल या बारिश का जल? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, झरने का जल हो जाएगा। बारिश का जल को शुद्ध माना जाता है, बिल्कुल सही है, लेकिन झरने की बात अगर की जाए तो झरने का जल जो होता है सीधे एक संरक्षित भूमिगत स्रोत से आता है, जहां पानी स्वाभाविक रूप से अपने आप सतह पर आ जाता है। यह शरीर के और मस्तिष्क को बहुत आवश्यक ऑक्सीजन प्रदान करता है, अच्छे पाचन में सहायता करता है, हमें स्वस्थ वजन बनाए रखने में मदद करता है और स्वाद में भी अच्छा होता है। तो झरने का जल जो होगा आसुत जल सबसे शुद्ध होगा। नेक्स्ट जो प्रश्न है, अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति डैश के द्वारा की जाती है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, पॉलिटी से प्रश्न है और यहाँ से प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो इस प्रश्न का बहुत ही इजी प्रश्न है, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा भारत के राष्ट्रपति के द्वारा प्रधानमंत्री के भारत के संविधान के अनुसार भारत की नियुक्ति जो होता है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी। ठीक है, यहाँ होता क्या है कि राष्ट्रपति एक व्यक्ति को प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त करते हैं। सिर्फ भारत प्रधानमंत्री बनने के लिए उस व्यक्ति को भारत का नागरिक होना चाहिए, राज्यसभा या लोकसभा का सदस्य होना चाहिए, और यदि वह राज्यसभा का, ठीक है, यदि वह राज्यसभा का अगर बात करें, राज्यसभा का सदस्य है तो उसे अपने 30 वर्ष पूरे करने हो, होने चाहिए। यदि वह लोकसभा का है तो 25 वर्ष होने चाहिए। अगला जो प्रश्न है, सागा दावा तिहरा सौभाग्यशाली ब्लेश महोत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? सागा दावा बहुत ही अच्छा प्रश्न है, या तिहरा सौभाग्यशाली ब्लेस्ड महोत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन डी सिक्किम। अगर सागा दावा की बात करें, सिक्किम के प्रसिद्ध त्यौहार लोसुंग महोत्सव, लोसार महोत्सव, भूमचू महोत्सव, सागा दावा, लहबाब दुचेन महोत्सव, बड़मीह ओक महोत्सव, तंडोग लौरम फाट अंतर्राष्ट्रीय फूल महोत्सव, मंगल संगीत समारोह, वार्षिक सिक्किम पैराग्लाइडिंग महोत्सव आदि जो है सिक्किम का प्रसिद्ध त्यौहार है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखिएगा और इसका पीडीएफ प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन के नीचे हमारा टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप इसका पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। अगला प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं।
अगला जो प्रश्न है, वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार केरल की साक्षरता दर कितनी थी, अनुमानित सीमा बताएं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा लगभग इक्यानवे से पंचानवे प्रतिशत तक। भारत के समग्र साक्षरता दर की बात करें पूरे भारत की तो चौहत्तर प्रतिशत पुरुष की, सॉरी पूरे भारत की साक्षरता दर जो है चौहत्तर प्रतिशत थी। अगर पुरुष की साक्षरता दर बात की जाए तो बेरासी पॉइंट एक चार प्रतिशत थी। महिलाएं का पैंसठ पॉइंट फोर सिक्स प्रतिशत है। सबसे कम साक्षरता दर वाला राज्य जो है बिहार है, तिरसठ पॉइंट एट टू प्रतिशत है। उच्चतम साक्षरता दर वाला राज्य जो है केरल है, जो कि चौरानवे प्रतिशत है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगला जो प्रश्न है, जैसा कि मार्च 2022 में अनुसूचित किया गया था, भारत सरकार ने डैश सहित अधिकांश राज्यों में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत मजदूरी दरों को संशोधित किया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा असम में। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा। महात्मा गांधी एम नरेगा एम महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम जो है वर्ष 2006 में उत्तर प्रदेश से शुरू किया गया था। ये पूछा जाता है कि एम नरेगा जो है, नरेगा पहले था इसका नाम, की शुरुआत कब हुई थी, तो वर्ष 2006 में। ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखिएगा। और यह किस राज्य से शुरुआत की गई थी, तो उत्तर प्रदेश से। 21 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में जहां मजदूरी में वृद्धि देखी गई है, गोवा का अधिकतम सात पॉइंट एक चार प्रतिशत दर्ज किया गया। सबसे कम एक पॉइंट सात सात प्रतिशत की वृद्धि मेघालय में हुई है। तीनों राज्यों की अगर बात करें, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा की मजदूरी दरों में कोई बदलाव जो है नहीं आया है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान रखिएगा। आज के सेट का आखिरी प्रश्न जो है, निम्नलिखित में से किस देश में झूम कृषि को कोनुको के नाम से जाना जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, वेनेजुएला में। वेनेजुएला में जो है झूम कृषि को केनिके के नाम से जाना जाता है, कोनिको। झूमिंग का अर्थ होता है स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर, मतलब कि जिस जमीन पर भूमि किया जाता है उस पर दूसरी बार क्या किया जाता है, आग लगा दिया जाता है। वहां पर फिर उस जमीन को उसी प्रकार छोड़ दिया जाता है और फिर दूसरा जगह जो है सिंचाई किया जाता है। मैक्सिको और मध्य अमेरिका में मिल्पा के नाम से जाना जाता है। याद रखिएगा झूम खेती को, जो भारत में झूम खेती और मध्य अमेरिका और मेक्सिको में इसे मिल्पा के नाम से जाना जाता है। वहीं वेनेजुएला की बात पूछा गया था प्रश्न, कोनुको के नाम से जाना जाता है। अगर ब्राजील की बात करें तो रोखा, और मध्य अफ्रीका में मसोल, इंडोनेशिया में अगर बात की जाए तो लरांग, और वियतनाम में अगर बात किया जाए तो रे और मेडागास्कर में तभी के नाम से जाना जाता है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखिएगा। यदि आपको यह वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जब भी इस पर न्यू वीडियो अपलोड हो इसका नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपको। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बस इतना ही। जय।